कि अब दोस्तों नमस्कार कैसे हो आप सभी उमीन करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल श्रमाजिदिंग क्लासिस के अंदर जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि मैं आपके लिए स्टीक जानकारी लेकर करके आता हूं पूरी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आप लोगों साथ हम डिसकस करने जा रहे हैं दोस्तों वीडियो को द्यान से समझना जो मैं आप लोगों को बताऊंगा ठीक है काफिसरे सुडेंट्स के लिए खुशी की बात है और काफिसरे सुडेंट्स जो है वो इस खबर को देख करके दुखी भी हो रहे हैं देखिए आपको सब कुछ बता दूँगा ठीक है सटीक जानकरी बता दूँगा दुखी होने क्या होसकता नहीं है यहाँ पे दोस्तों पहले गैस कीजिए कि कौन से एक्जाम पोस्ट पॉन्ड हुए होगए सब इस पेक्टर के या या यूनिविश सी बात है RPSC ने कुछ नहीं कहा यानि कि RPSC ने नहीं कहा कि आपके एक्जाम पोस्ट पॉंड होंगे जबकि युनिवस्टी ने अपने एक्जाम पोस्ट पॉंड करने का फैसला ले लिया है सुनिए बात यह जी राजस्थान न्यूस की ऑफिशल न्यूस है राजस्थान य क्योंकि पहले भी समिस्पेक्टर के एक्जाम पोस्ट पॉंड हुए थे तो बोड ने इस बार कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाई एक्जाम पोस्ट पॉंड को ले करके और बोड ने ये साफ साफ कह दिया था कि पिछली बार हमने एक्जाम पोस्ट पॉंड किये थे अब की तो इसी को मद्यानजर रखते हुए यूनिवेस्टी इस ने क्या किया है। अपने exam पोस्टेबून करने को लेकर के notice जारी कर दिया है। ठीक है कौन-कौन से जो exam 8 सितंबर को है 11 को है 13 से 16 के हैं इन सबी को पोस्टेबून कर दिया परतियोगी प्रिक्षाएं और उनिवस्टी की प्रिक्षाओं में हो रहा था टकराओ बहुत सारे स्टुनेंट जो थे वो विद्रो कर रहे थे इसका विरोध कर रहे थे कि उसी दिन सविस्पेक्टर की प्रिक्षा है उसी दिन हमारे ये प्रिक्षा है तो हम कैसे देंगे इसको लेकर के युनिवस्टी ने बहुत ही अच्छा फैसला लिया है कि युनिवस्टी ने अपने एक्जाम पोस्टपॉन कर दिये हैं ठीक है आपको मैं बता दूँ निश्ट जो हुई है उसी पर जो नियत थी थी है उसी पर होगी अब बात आती है कैस्ट्ट की कैस्ट्ट इस न्यूज से थोड़े से अपसेट हुए होंगे क्योंकि वह चाते थे कि सबिस्पेक्टर एक्जाम पोस्टपॉन हो जाए क्योंकि उनका सलेबस कवर नहीं हुआ है देखे दोस्तों अभी जितना आपके पास समय है ना अपना टाइम टेबल बढ़ा दो आगे आप दिन में तीन घंटे पढ़ते हो तो आप तीन को छे कर लो और सलेबस को कवर करने की कोशिश जारी रखो ठीक है दोस्तों मैं तो बस यही रहे देना चाहूंगा आपको देखे हमारे पास हमेशा एक बैक अप प्लान होना चाहिए अगर यदि सब इस्पेक्टर एक्जाम पोस्ट मों नहीं हुए तो बैक अप प्लान क्या होना चाहिए अच्छी तरह से सिलेबस को कवर करना ठीक है उसके बाद आप उनिविश्ट के एक्जाम दे देना बस बा सकते हैं तो आप लोग क्या स्लेबस नहीं कर सकते हैं अरे मोटिवेट रही है स्लेबस हो जाएगा ठीक है ना और बाकी एक और है कल मैंने वीडियो बनाए थी उसमें मैंने आपको बताया था कि तीन सितंबर को एक बैठक होने वाली है इन परिक्शनों को लेकर के वह यान सरहें अच्छी तरह से स्लेबस करते रहें जिन्होंने स्लेबस कर लिया है वह रीवेंजन कर लें प्रिवियस के bei worry इन परिबस कर लें और जिन लोगों ने स्टर नहीं किया वह उनसे एक ही बात कहना चलोंगा जितना हो सकता है जितना तुम खींच सकते हो खींच लो 60% 70% जितना तुम से syllabus हो पारा है कर लो खाली बेट के मतलब की समय बर बाद नहीं करो अब दोस्तों आपके पास do and die का option है करो या मरो ठीक है ना करो कर लिया है उनके लिए अची खबर कुछ स्टुडेंट दुखी इसलिए क्योंकि वह नहीं चाते थे कि एक्जाम पोस्त यहां स्टेबल रहे पोस्ट पॉन करना चाते थे तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों प्रिस्थितियां जीवन में आती रहती है प्रिस्थितियों से घबराना नहीं है उनसे लड़ना है उनसे मुकावला करने की हमें शक्ति लेनी है ठीक है ना तो कोई दिक्कत नहीं है आप लोग पढ़िए आपके सोर्सेश हैं वाया इंटरनेट है अलगले टाइ यह मोटिवेट रहिए बिल्कुल भी सैड नहीं होना ठीक है ना पता है आप जो डी मोटिवेट होते तो आपका 70% माइंड हो काम करना बंद कर देता है उसकी वजह से क्या होता है उसकी वजह से आप जो पढ़ रहे हैं वह भी आपको याद नहीं रहेगा वह भी आपको हैं जैसे खतम हो जाएंगी वैसे फटाक से उनिवस्टी अपना ओटर जारी कर दे क्योंकि ज्यादा डिले उनिवस्टी भी नहीं कर सकती ठीक है ना बाकि कल क्या फैसला होता है उस पर भी एक काफी साथ सुडेंट की उमीड टिक हो यह तो कल का जो फैसला है तीन सितंबर का वह भी मैं आपको सबसे पहले अपडेट दे दूँगा दोस्तों यहां पर आपको बात बताना चाहूंगा जो भी मैं जानकरी देता हूं हंड्रेड नहीं मैं कहूंगा टू हंड्रेड परसेंट सही होती है ठीक है ना आप चाहिए कहीं से वैरिफाइ कर लेना क्योंकि गलत जानकरी देने का मुझे कोई शोक नहीं है मैं चाहता हूं कि जो जानकरी में स्ट्रूइंट को दूँ वह सत्त परतिशत सत्य हो ठीक है ना तो यह जानकरी आपको लोगों के लिए इंपोर्टेंट थी तो मैंने सुचा कि आप लोगों के बीच में आकर क्या आपको ब पहला दो वीडियो को तक ही सभी लोगों तक सतीक जानकारी पहुंचे इसके साथ साथ दोस्तों आप लोग अपना प्यारा सा कमेंट करके अपनी एडवाईजरी अपनी राहे जरूर देना आपको क्या लगता है यह फैसला क्या होना चाहिए क्या सच में पोस्पन होने चा जै भारत जै रगस्तान